Very good morning dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही है। और, अ, आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपने टॉपिक ऑलरेडी देख रखा है क्या टॉपिक है, seating arrangement है और उसका डे वन है। मतलब कि ऑफ कोर्स, अ, कहीं ना कहीं आज हम लोग बेसिक, अ, डिस्कशन ही करने वाले हैं। बेसिक क्वेश्चंस, बेसिक, बेसिक डिस्कशन, बहुत कुछ सीखेंगे आज हम लोग, बहुत मजा आने वाला है। और आज से जो ये पूरा वीक रहेगा वो seating arrangement का ही वीक रहेगा। इससे अगर अधिक पढ़ने की आवश्यकता पड़ेगी और अधिक पढ़ेंगे अपन, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे इस चैप्टर में, because ये चैप्टर अगर नहीं आता है तो आप बैंकिंग, एग्जामिनेशंस, बैंकिंग को, क्वालिफाई करना किसी बैंक एग्जामिनेशंस को वो शायद नामुमकिन सा हो जाएगा। तो इसी बात के साथ शुरू करेंगे आज का सेशन, लेकिन उससे पहले फटाफट मुझे बता दीजिए कि मैं आपको विजिबल एंड ऑडिबल हूं ताकि मैं आराम से आपको लेके आगे बढ़ सकूं। और ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि <laughs> वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन। ठीक है, चलिए तो आज, अ, इस foundation batch में हम लोग मूव कर गए हैं और, अ, seating arrangement तक पहुंच चुके हैं और इसका डे वन है आज, तो बहुत अहम दिन होगा आज। बेसिक प्लिंथ को मजबूत करना सबसे पहला काम होगा कि हम बहुत अच्छे से मजबूत करें इस बेस को। और जब बेस मजबूत होगा, पहले आपको सेंटेंसेस की जानकारी होगी कि इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं, किस शब्द का क्या इंपॉर्टेंस है और कंक्लूजन्स कैसे ड्रॉ करते हैं किसी भी सेंटेंस का, उसका कैसे उपयोग करते हैं। अगर ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी तो जाहिर सी बात है कि हम लोग बहुत अच्छे से सवाल कर सकते हैं। सो टारगेट क्या है? टारगेट है बेसिक कॉन्सेप्ट और बेसिक क्वेश्चंस पे चर्चा का। मतलब कि आज हम लोग बिल्कुल खतरनाक प्लिंथ तैयार करेंगे और उसके बाद जो आगे बढ़ेंगे तो ऑफ कोर्स बेहतरीन हम लोग आउटपुट लेके आएंगे इस चैप्टर से। ठीक है, सो उससे पहले मैं एक सवाल जानना चाहता हूं आपसे, एक सवाल का आंसर जानना चाहता हूं मैं आपसे कि, अ, इस चीज का मतलब ये जो आपको दिख रहा है, ये जो आपको अभी आप फिलहाल आप कहाँ पे आप फील कर रहे हो, अपने आप को कहाँ देख पा रहे हो? अभिराज कह रहे हैं मोस्ट अवेटेड सेशन। ओके, अ, चंद्रशेखर कह रहे हैं चरण स्पर्श, खुश रहिए, बिल्कुल आशीर्वाद भैया। ठीक है, चलिए, अ, यहाँ इसमें से आप कहाँ पे फील कर रहे हो अपना, क्या I won't do it यहाँ पे हो, कांट do it यहाँ पे हो, I want to do it यहाँ पे हो, how do I do it confuse हो इस बात को लेके, क्या I will try to do it यहाँ पहुंच चुके हो, या फिर I can do it यहाँ पहुंच चुके हो आप। अगर यहाँ पहुंच गए हो तो फिर आप कर लोगे, I will do it पे पहुंच जाओगे और ऑफकोर्स आप फिर कर ले जाओगे। तो मतलब आप देख लो आप कि आप कहाँ पे लाई करते हो और मुझे जरूर बताना आप कमेंट बॉक्स में, सेशन के बाद भी बता सकते हो, जो इस सेशन को बच्चे ऑफलाइन देख रहे हैं वो भी बता सकते हैं कि आप कहाँ अपने आप को फील कर पा रहे हो। जहां पे भी फील कर पा रहे हो अपने आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसके आधार पर समझूंगा कि आप कहाँ हैं। ठीक है, चलिए उसके आधार पर क्या करना चाहिए वो भी समझ जाएंगे आप लोग। ठीक है, चलिए ओके, मूव करते हैं आगे। एजेंडा क्या है सेशन का? ऑफ कोर्स बहुत खास एजेंडा है, एजेंडा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्लियर है कि भाई basic concept of this chapter must be clear today, मतलब बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। साथ ही साथ to discuss the some basic concept, to discuss some basic questions for the better understanding of this topic, ये दोनों काम करेंगे हम लोग आज। ठीक है, ठीक है, I can do it, I can do it, I can do it पे बहुत सारे बहुमत बच्चे आ रहे हैं यहाँ पे। आई विल डू इट पे कब आएंगे? I will do it, I will definitely, I will do it, इस टाइप के कंक्लूजन पे कब आएंगे आप? <laughs> चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा है, ये भी बहुत बेहतर है। आगे बढ़ते हैं, अब हम कुछ बेसिक बातें कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। बेसिक बातें करनी बहुत जरूरी है। सो, अगले दस मिनट मुझे ध्यान सुनना, फिर सवाल पे चलेंगे। दस मिनट तक बहुत ध्यान से, बहुत प्यार से सुनना, बेसिक बातों को करेंगे दस मिनट हम लोग, उसके बाद सवाल पे चले जाएंगे, ठीक है, ठीक है। सो, बेसिक कॉन्सेप्ट में सबसे पहली बात आती है टाइप्स ऑफ क्वेश्चन की। So what are the types of question we can see inside this topic of seating arrangement? Seating arrangement में हम लोग किस किस तरह के सवाल देख सकते हैं, मतलब कि कैसे हम बाइफर्केट करते हैं इस पूरे चैप्टर को। इस पूरे चैप्टर को हम लोग दो पार्ट में बाइफर्केट करते हैं। एक को बोलते हैं हम लोग questions based on based on bounded body, bounded bodies, और एक होता है हमारे पास बेस्ड ऑन लीनियर बॉडीज, ठीक है। तो ये सिंपल बाइफर्केशन है, bounded, based on bounded bodies, मतलब घिरे हुए जो बॉडी रहेंगे उस पे, ठीक है, जो घिरे हुए बॉडीज हैं उस पे, और uh, दूसरा है लीनियर बॉडीज, दैट मींस कि स्ट्रेट लाइन वाले सवाल। तो पहली बाइफर्केशन बहुत क्लियर है, ठीक है। बाइफर्केशन इज वेरी इंपॉर्टेंट कि भाई, क्योंकि अब दोनों में ही कुछ ना कुछ डिफरेंसेस तो जरूर होंगे और हमें वो विजुअलाइज करना होगा, हमें वो रिलेट करना पड़ेगा, ठीक है, हमें वो समझना पड़ेगा क्या है वो। सो बाउंडेड बॉडी में क्या क्या चीजें आती हैं, तो मैं इसको बाइफर्केट करके समझाता हूँ कि क्या क्या चीजें इसके अंदर आ जाएंगी। तो मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे कलर चेंज करता हूँ। Now what what are the things will come will come under this bounded bodies. जैसे आप सर्कल पे जो बेस सवाल देखते हो, सर्कल हो गया, या फिर आपको रेक्टेंगल हो गया, ठीक है, या फिर आपको जो स्क्वायर नजर आता है, या फिर आपको आजकल ट्रायंगल भी नजर आने लगा है, ठीक है। तो ये सभी जो है वो कहाँ आ जाएंगे, एक्सेट्रा लिख देता हूँ बिकॉज और भी कल को कोई बॉडी इस्तेमाल कर सकते हैं लोग, ठीक है। आ, कमलेश जी मैं कोडेड वाला भी करवाऊंगा, ठीक है। Circle, rectangle, square, triangle etcetera, this all comes under this bounded body, because bounded का मतलब क्या होता है, घिरा हुआ बॉडी। तो जाहिर सी बात है कि जो भी बाउंडेड बॉडी होंगे उसमें कहीं ना कहीं एक अप्रोच लेके हम दौड़ रहे होंगे, और साथ ही साथ जब बात करेंगे हम लीनियर का, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा तो उसमें चेंजेस आएंगे उसमें। Based on linear bodies that makes sense कि इट इज लाइक यहाँ पे क्या क्या लीनियर में क्या क्या चीजें आ जाएंगी, तो ऑफकोर्स में बहुत सिंपल है, straight line and parallel line, ये दो चीजें यहाँ पे मिलेंगी आपको, स्ट्रेट लाइन पैरेलल लाइन, बहुत सिंपल चीज है, ठीक है, ठीक है, क्लियर बात।
<laughs> Clear? So the thing is कि bounded body we have and we have linear bodies. इस दो बाइफर्केशन से हम लोग स्टार्ट करेंगे सेशन को। सबसे पहले हमारी कंसंट्रेशन जो होगी आज के सेशन में हम क्या-क्या करने वाले हैं। आज के सेशन में हम कुछ डिस्कशन, हम लोग कुछ सवाल के डिस्कशन हम लोग करेंगे, बाउंडेड पे भी कुछ बेसिक सवाल डिस्कस करेंगे हम, लीनियर पे भी, बस बेसिक दोनों पे डिस्कस कर लेंगे आज, ठीक है। लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक बातें और भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। मूव करता हूं मैं आगे, अगले स्लाइड में देखते हैं और क्या सीख सकते हैं हम लोग यहाँ पे। सो, जब भी आप, जो भी बच्चा बिल्कुल आज, आज जो पहली बार नाम सुन रहा होगा seating arrangement का, उसके लिए भी ये सेशन है, ध्यान रखिएगा। जो बच्चा आज पहली बार नाम सुना है भाई seating arrangement, ये नाम ही पहली बार सुना है, उसके लिए भी ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा, because मैं उस तरीके से निभाऊंगा, because ये बैच Zero to Hero है और उसका नाम का इज्जत मैं जरूर रखूंगा, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, पहला, पहला कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट में सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहले किस बात का ख्याल रखना चाहिए, number of person, number of person, कितने नंबर ऑफ पर्सन है, कितने आदमी थे, मतलब कितने आदमी हैं, है ना, सांबा वाला डायलॉग नहीं, लेकिन ठीक है, कितने आदमी हैं, इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा हमें, ठीक है। हाँ, तो जैसे कि अब ये ये सवाल जो ये पॉइंट मैंने बताया अभी कितने आदमी है, ये पॉइंट कहाँ के लिए ध्यान रखना है, ये बात हमें ध्यान रखना है हमेशा जब भी हम सर्कल वाले क्वेश्चन की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। Whenever we will talk about the circle based question, we will have to be very much alert we are about the, about the number of persons, because circle में क्या होता है कि हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7 8 भी हो सकते हैं और हमारे पास ये 7 भी लोग हो सकते हैं। दैट मीन्स कि देयर आर टू कैटेगरीज जिसमें हमारे पास नंबर ऑफ पर्सन हो सकते हैं, राइट, ठीक है, सिंपल सी बात है। मतलब कि number of person may be will be in in the even और ऑड, इवन ऑब्लिक ऑड कुछ भी हो सकता है। अब ये बात मैं क्यों डिस्कस कर रहा हूं, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लोग इसको ना इंपॉर्टेंस देते नहीं और फंस जाते हैं बाद में। जो बच्चे खासतौर पे, जो बच्चे खासतौर पर फ्रेशर हैं उनको दिक्कत हो जाती है इसमें। हमेशा ध्यान रखना, इस पॉइंट से मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जब भी इवन नंबर ऑफ पर्सन आएंगे तो आपको ध्यान रखना है कि हर दो इंसान, चाहे कितना भी कष्ट वाला प्रॉब्लम वाला सवाल हो, हर दो इंसान को आप आमने सामने रखेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर इवन नंबर ऑफ पर्सन दिया हुआ है तो इस बात को हम जरूर करेंगे, ठीक। पहली पॉइंट जो आपको दिमाग में रखनी है। सेकंड पॉइंट, अगर नंबर ऑफ पर्सन ऑड दिया हुआ है तो हमें कोई मतलब नहीं है, हम इसको ऐसे भी अरेंज कर देंगे। कई बार क्या होता है, बच्चे बड़े मासूम होते हैं, मतलब बोला गया छह लोग एक सर्कल के राउंड बैठे हुए हैं तो 1 2 3 4 5 6 ऐसे कर देंगे। ऐसा नहीं करना है, ये पाप है, इसी को पाप कहा गया है, इसको काटिए, इसको नहीं करना है ऐसे। हाँ, ये काम आप तब जरूर कर सकते हो जब नंबर ऑफ पर्सन ऑड दिया हुआ, बोला गया 7 लोग एक, एक सर्कल में बैठे हुए हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 कर दीजिए ना, कोई आपत्ति नहीं। लेकिन आपत्ति फिर भी मुझे थोड़ी सी यहाँ पे हो जाएगी, बिकॉज अगर आपको इवन वाला ड्रॉ करने का आदत है कि हर दो लोग को आमने सामने बिठाते हैं आप, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे भी करना पड़ेगा ये काम, यहाँ पे भी ये काम करना पड़ेगा ना कि आपको हर दो इंसान को आमने सामने बिठाइए और जो ऑड वाला बचा उसको सही साइड में कर दीजिए कहीं भी। जैसे कि मान लो बोला गया भाई 7 लोग बैठते हैं एक सर्कल पे, तो 1 2 3 4 5 6 कर दिया आपने, सेवेंथ को कहीं भी एडजस्ट कर लीजिए। ये टेंडेंसी आपको रखना पड़ेगा, ये टेंडेंसी अगर जनरेट करके रखते हो दैट मींस कि आपके लिए काफी इजी होगा नंबर ऑफ पर्सन से कि आप लोगों को सही प्लेस पे स्थान बैठाओ, ठीक है, ठीक है।
ठीक है, क्लियर बात। चलिए, so this is the ABCD of the number of person, मतलब the seating arrangement. सबसे पहली पॉइंट जो हमें दिमाग में रखनी है वो ये वाली रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सेकंड पॉइंट, अगर इवन होगा, ध्यान रखिए मैं यहाँ पे बार बार बोल रहा हूँ, अगर इवन होंगे नंबर ऑफ पर्सन तो हमें इस बात का ख्याल रखना है कि हर दो इंसान आमने सामने बैठे। अगर ऑड है तो कोई आपत्ति नहीं, लेकिन आमने सामने बिठा के ऑड वाले पर्सन को कहीं और बिठा दो, इस तरह से करो। Second thing which is very very much important, मतलब जो सबसे ज्यादा बच्चों से गलती होती है वो डायरेक्शन के डिस्कशन में होती है, डायरेक्शन को लेके होती है। डायरेक्शन का मतलब यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट नहीं है, ऑफ कोर्स यहाँ पे जो मतलब होता है डायरेक्शन का वो होता है left and right, left and right की judgement, the how to face the direction as left and right, that is very much important. Do not be over confident, just सुनते रहिएगा, हो सकता है कि आपको सब करवा देंगे यार, अनसर्टेन पर्सन सर्टेन पर्सन, कितने आदमी थे उतने आदमी थे, सब करेंगे अपन, सबका बदला लेगा ये, ठीक है। हाँ, तो सब ध्यान से बस सुनते रहो। बेसिक्स मुझे एक बार क्लियर कर देने दो, ताकि अगर मैं बेसिक नहीं कराऊंगा तो कल को आप सवाल ना पूछो कि सर ये कैसे हुआ। मैं चाहता हूँ एक बार मैं बेसिक से निकाल दूं आपको, फिर उसके बाद मैं स्टंट लगाता रहूं। बेसिक अगर क्लियर नहीं है तो स्टंट लगाने में दिक्कत होगी। स्टंट लगाएंगे अपन, एक से एक स्टंट लगाएंगे, पहले सुनते जाओ। डायरेक्शन में से लेफ्ट राइट है, कुछ बच्चे इसमें ऐसे होंगे जो डायरेक्शन में क्या करते होंगे, आपके क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज वाला फंडा अप्लाई करते होंगे अभी भी, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। इस फंडे को अप्लाई करने वाले कितने बच्चे हैं जो लेफ्ट राइट की जजमेंट के लिए अभी भी क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज वाले फंडे को इस्तेमाल करते हैं? ऐसा है क्या? ऐसा है क्या कोई बच्चा ऐसा जो कि डायरेक्शन के लिए लेफ्ट राइट में जैसे जजमेंट करते हैं अपन सर्कल पे, जैसे सर्कल पे बताया जाता है कि भाई जैसे सर्कल है, इसे मान लो आठ लोग बैठे हैं, तो इसमें जब क्लॉकवाइज चलेंगे सब लोग इनसाइड देखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका क्लॉकवाइज में आपका लेफ्ट हो जाएगा, मतलब लेफ्ट हो जाएगा, एग्जैक्टली क्या हो जाएगा, लेफ्ट हो जाएगा। ये काम करना, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अगर एंटी क्लॉकवाइज सभी लोग सेंटर देख रहे हैं, एंटी क्लॉकवाइज होगा तो ये राइट हो जाएगा। ऐसे वाली अप्रोच से कितने लोग चल रहे हैं अभी, जल्दी बताइए क्विक, कितने लोग अभी भी इस, इस इस्तेमाल, इस चीज का इस्तेमाल कर रहे हैं अभी भी? जल्दी जल्दी मुझे रिएक्शन चाहिए आपकी तरफ से, जल्दी से, ठीक है। हाँ, मैं, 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 yes sir, yes sir, yes sir, no sir, no sir, yes sir, दोनों में मिक्स आ रहा है, खुद को एज्यूम करके, बहुत बढ़िया। तो जो भी बच्चे अभी तक अभी भी यहाँ पे यस कह रहे हैं कि सर मैं तो यहाँ पे यही करती हूँ या यही करता हूँ, तो प्लीज इस बात को बिल्कुल अपने आप को काटिए। जो लोग अभी भी इस बात को क्लॉकवाइज को एंटी क्लॉकवाइज को ही आज भी आपके दिमाग में ठूंस रहे हैं, उनसे मेरा बस एक ही कहना होता है, या फिर आपसे भी ये कहना कि अपने आप को अपडेट करो भैया, अपग्रेड करो। अपग्रेड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आप खुद को एज्यूम करते हो तो आपसे क्या होता है, डायरेक्शन में कभी जजमेंट में कभी मिस्टेक नहीं हो सकती। आज के जमाने में ये उस जमाने के लिए सही है, मतलब ये लेफ्ट जो एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज वाला फंडा है, कई किताबें में लिखी हैं, लेकिन वो किताबें आज नहीं लिखी हैं, वो किताबें बहुत साल पहले लिखी हैं, दस साल बीस साल पहले लिखी हैं। जमाना बहुत आगे बढ़ चुका है, ट्रेंड, ट्रेंड बहुत बदल चुका है, सवाल का लेवल बहुत बदल चुका है। So always try to ignore this clockwise anti clockwise वाला फंडा, just because the reason is also there.
The reason is also there कि you will you will find that to nowadays question will be mixed. The direction used to be mixed. That means some person are facing center and some person are facing outside the center. That means कि हो सकता है ये बंदा सेंटर की ओर देख रहा हो, ये बंदा आउटसाइड देख रहा हो, ये बंदा आउटसाइड देख रहा हो, अगेन ये बंदा फिर हो सकता है कि आउटसाइड देख रहा हो और ये इनसाइड देख रहा हो। So you can not find that, आप इसके लिए स्विच नहीं कर सकते। इसके लिए बंदा जो है अगर सेंटर देख रहा है तो क्लॉकवाइज इसके लिए लेफ्ट हो जाएगा, और अगर ये बंदा आउटसाइड देख रहा है तो यही क्लॉकवाइज के लिए राइट बदल जाएगा। ये दम, ये दिमाग को फ्लिप कराना बहुत मुश्किल होता है यार। और एक बार दिमाग ने अगर गलत आंसर कर दिया, गलत रिप्लाई दे दिया आपको, तो गए आप। ये बहुत सही बोल रहे हैं, सीड रॉक कह रहे हैं सर हम पेपर को ही घुमाने लगते हैं, तो ये भी जो कर रहे हैं ना गलत कर रहे हैं ना आप, ठीक है। So the thing is, my concern is never ever try to do this फालतू stunt, always try to go for the new updated things. अपने आप को अपडेट करो, दिमाग को खर्च करना सीखो, क्या करना है मैं यहाँ पे। So the first of all I I would like to tell you कि यहाँ पे करना क्या चाहिए। आप अपने आप को खुद को एज्यूम कीजिए, यहाँ पे अज्यूम योरसेल्फ, अज्यूम योरसेल्फ, बहुत सिंपल बात है। आप खुद को एज्यूम कीजिए वहां पे, ठीक है, खुद को एज्यूम कीजिए। जब भी आप जैसे मान लो यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे देख रहे हो, तो that means कि अगर हम इनसाइड देख रहे हो, ये बंदा आउटसाइड देख रहा है, ये इनसाइड देख रहा है, ये आउटसाइड देख रहा है, तो इट इज वेरी इजी यार कि हम यहाँ पे खुद को एज्यूम करेंगे तो it's very easy to say कि ये राइट होगा और ये लेफ्ट होगा। हम यहाँ पे खुद को एज्यूम कर लेंगे तो it's very easy to say कि ये राइट और ये लेफ्ट होगा। बस एक जगह पे ध्यान रखना जो मैं बताऊंगा अभी आपको फिलहाल, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आप डाउनवर्ड एरो लेके चल रहे हो, जब भी डाउनवर्ड एरो में आप डायरेक्शंस फैच कर रहे हो, मान लो ये डाउनवर्ड एरो है और यहाँ पे आपको डायरेक्शंस फैच करना है लेफ्ट और राइट, तो ऑलवेज रिमेंबर, मैंने डायरेक्शन डिस्टेंस चैप्टर इसीलिए इससे पहले कराया आपको, क्योंकि मैं बस वहां से आपको डायरेक्शन कंफर्म करना चाहता था, how to be confirm about the directions, ठीक है। जब भी डाउनवर्ड एरो होती है that is nothing but the north का उल्टा है ये। नॉर्थ में क्या होता है, जो आपका राइट वो इसका राइट, जो आपका लेफ्ट वो इसका left, that is this south is nothing but the reverse of north. That makes sense. जो आपका राइट होगा वो अब क्या हो जाएगा, ये इसका लेफ्ट हो जाएगा। That means कि अगर आपको बोला गया राइट चलने के लिए तो आपको इधर चलना है, जो आप बोलेगा लेफ्ट चलने के लिए तो आपको इधर चलना है, ध्यान रखिएगा प्लीज, ठीक है, ठीक है, ठीक है। मतलब आपका राइट क्या हो जाएगा, ये आपका लेफ्ट हो जाएगा ये। That means कि अगर यहाँ डाउनवर्ड एरो चल रहा है तो आप बोलेगा, मान लो यहाँ पे ए बैठा हुआ है, बोला गया B is third to the right of A, that means B is third to the right of A का मतलब है कि आपको इधर चलना है, वन टू थ्री यहाँ पे आ जाएगा बी, मतलब एक और बना दो यहाँ पे, थर्ड बोला गया, दो स्पेस छोड़ के यहाँ आ जाएंगे। क्लियर है बात, ठीक है, क्लियर है ना। So always remember this thing, you will have to assume yourself at that particular point to fetch the direction as left and right, ठीक ठीक ठीक। चलो अगला पॉइंट नेक्स्ट, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट इज जो हमने डिस्कस शायद किया भी है, उसको फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं। Concept of who and and वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, रिलेटिव प्रोनाउन। सो एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है रिलेटिव प्रोनाउन वाला, मैंने इस चीज़ का चर्चा ऑलरेडी कर रखा है ब्लड रिलेशन के समय। सो, अगर जो बच्चे नहीं देखे हैं उस सेशन में, उसमें मैं प्रॉपर्ली लिख के रखा हुआ था। सो प्लीज़ उसमें रिक्वेस्ट करूंगा जरूर देख लीजिएगा उस सेशन में, वहाँ पे प्रॉपर्ली डिस्कस किया। वैसे यहाँ भी मैं कर दे रहा हूँ। सो रिलेटिव प्रोनाउन का क्या मतलब है यहाँ पर? रिलेटिव प्रोनाउन मतलब वर्ड जो मिलेंगे आपको सेंटेंसेस में, हु, विच, हुज, हुम, ये सारे वर्ड। जो बच्चे बिल्कुल फ्रेशर हैं उनके लिए मैंने बता बार बार बोल रहा हूँ कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन होगा, ठीक है। सो दिस फोर वर्ड्स और सिमिलर वर्ड्स, मतलब हु, विच, हुज, हुम, इस तरह के जो भी वर्ड मिलेंगे डब्ल्यू एच वाले, उसमें उसको बोलते हैं, उसको हमेशा वर्क करता है रिलेटिव प्रोनाउन की तरह। That means for example we can say, for example A is second left of B who is third right of C. मान लो ऐसा बोल दिया, ये सेंटेंस है आपको। हमें इसे ड्रॉ करना है, एक बार ड्रॉ करके समझिए क्या हो रहा है। मैं एक बात और चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि यहीं पे मैं एक फोर्थ वाला रिलेशन भी लिख देता हूं। यहाँ पे फोर्थ वाला जो है कंजंक्शन है, और इसमें जो वर्ड मिलेंगे हमें ना, वो वर्ड मिलेंगे इस तरह के, एंड, बट, वाइल, और साथ ही साथ एक वो मिलेगा आपको कॉमा के बाद। चलिए उसको मैं समझा दूंगा उसी समय, ठीक है। ये वर्ड आपको मिलेंगे हमेशा, ठीक है, ये वर्ड मिलेंगे आपको, ठीक है। आई होप दिखाई नहीं देगा। अच्छा सॉरी सॉरी, मैं इसमें ये गलती कर दिया, मैं इस साइड लगा गया ना, फ्लो फ्लो मैंने ध्यान नहीं दिया इस बात का। मैं यहाँ देता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ले लीजिए, एग्जाम्पल के तौर पे सेंटेंस ले लेते हैं। थर्ड लेफ्ट ऑफ सी, ठीक है, क्लियर है बात, सुनना ध्यान से बातों को। How to react in this thing, आपको एक बहुत अच्छी सी बात अभी करके दिखाने वाला हूं, बहुत मजेदार बात आने वाली है। जैसे एग्जांपल मैं पहले यहाँ लिख देता हूँ, फिर दोनों में कंपेयर करते हैं, मतलब दोनों ही वर्ड में कंपेयर करने वाला हूँ, हु, विच, हुज, हुम और एंड, बट, वाइल में कैसे कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे एक एग्जांपल लेता हूँ, सेम सेंटेंस रखूंगा बिल्कुल। A is second right of B and is third left of C. So now you can find, now you can find, uh, this thing. यहाँ पे जो वर्ड यूज किया गया which, यहाँ पे यूज किया गया and. Now how it is different, ठीक है, ठीक है।
ठीक है, द थिंग इज कि you can go for this, ठीक है। अभी अमर अभी समझा रहा हूं, समझाया कहां मैं इसको, अभी मैं समझाया नहीं हूं। अब सुनो बात को बहुत ध्यान से, एकदम बिल्कुल आराम से। <clears throat> जो रिलेटिव प्रोनाउन वाले वर्ड होंगे ना, रिलेटिव प्रोनाउन वाले वर्ड, ठीक है, जो रिलेटिव प्रोनाउन वाले वर्ड होंगे जैसे कि हु, विच, हुज, हुम, ये हमेशा रिलेट करेगा। किससे रिलेट करेगा? The, the second element of the given sentence. जो सेकंड, सेकंड जो सेंटेंस होगा उसके सेकंड एलिमेंट से रिलेट कर रहा होगा वहां पे। सेकंड एलिमेंट कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे हमारे पास ये फर्स्ट एलिमेंट हो गया, ये सेकंड एलिमेंट हो गया, ये थर्ड एलिमेंट हो गया। मैं first person, second person, third person नहीं कह रहा हूं, मैं एलिमेंट के तौर पे ट्रीट कर रहा हूं, because first person second person बोलना थोड़ा सा गलत हो सकता है, इसलिए हम क्या कह रहे हैं उसको एलिमेंट के टर्म में, अ, काउंट, अ, अ, उसको कनेक्ट कर रहे हैं। और उसको हम लिटरली ऐसा भी कह सकते हैं कि यार जब भी ना, जब भी विच की बातें होंगी तो वो सेकंड एलिमेंट से रिलेट करेगा। सेकंड एलिमेंट दैट मींस कि और भी उसको सिमिलर और भी सिंपल करके बोलूं तो बोलूंगा कि यार जो नियरेस्ट एलिमेंट होगा उससे बात करेंगे हम। विच मतलब बी के बारे में बात हो रही होगी, विच मतलब किसके बारे में बात हो रही होगी, सेकंड एलिमेंट जो उसके ठीक बगल में एलिमेंट होगा, सिर्फ ठीक लेफ्ट हैंड साइड जो वर्ड होगा, जो एलिमेंट होगा। हिंदी में पढ़ेंगे आप तो सेकंड एलिमेंट जो होगा वो शुरुआत में ही रखा रहेगा, मैंने पहले एलिमेंट के जस्ट बाद दिखा होगा, क्योंकि वहां लिखा रहेगा हिंदी में ऐसे ए बी के बाएं दूसरा या ए बी के दाएं दूसरा, ऐसा लिखा रहेगा। दैट मेक सेंस कि ए के बाद जो बी आ रहा है सेकंड एलिमेंट उसके लिए काम करेगा, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारा ध्यान हमेशा नहीं, यहाँ जो, जो रिलेटिव प्रोनाउन की बातें होंगी तो ये ध्यान रखिएगा, मैं सेकंड एलिमेंट याद रखिएगा, सेकंड एलिमेंट के लिए काम करता है, सेकंड एलिमेंट से हम कनेक्ट करेंगे, इसको अपने हिसाब से लिख लीजिएगा कहीं पे आप, ठीक है, सेकंड एलिमेंट। और जब कंजंक्शन की बातें करेंगे तो ये ध्यान रखिएगा फर्स्ट एलिमेंट यहाँ पे रखिएगा, फर्स्ट एलिमेंट, ठीक है। अब यहाँ पे एंड है, एंड किस लिए काम करेगा, ए के लिए काम करेगा। A is second right of B हो गया, इसको ड्रॉ कर लेंगे अपन, फिर A is third left of C, फिर A is third left of C, यहाँ पे A is second right of B होगा, फिर B is third left of C होगा। Now will try to draw the, the, the Venn diagram, Venn diagram, sorry, the circle of this both the things. ये दोनों का हम सर्कल ड्रॉ करते हैं, दोनों का एग्जांपल आपको ड्रॉ कर देते हैं। मान लो इसको मैं ड्रॉ कर रहा हूँ यहाँ पे, इसका कंस्ट्रक्शन मैं यहाँ कर रहा हूँ और इसका कंस्ट्रक्शन मैं यहाँ कर देता हूँ, ठीक है। दोनों में ही मान लेते हैं छह लोग हैं, हम क्या करते हैं दोनों में ही मान लेते हैं छह छह लोग इनके ग्रुप में हैं, छह लोग फैमिली में हैं या छह लोग उस सर्कल में बैठ रहे हैं, इसमें भी छह ही लोग हैं। आप खुद देखिएगा, आप खुद आप यहाँ दूध का दूध पानी का पानी कर लीजिएगा कैसे हम यहाँ पे करते हैं। मान लो सभी लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं बहुत ध्यान से, ठीक है, सभी लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं, हाँ कंटिन्यूएशन में होगा, बिल्कुल भी बिल्कुल समझाऊंगा उस चीज को। मान लो everybody is facing centre, everybody is facing centre, everybody is facing centre. बस इस पॉइंट के बाद अपन चले जाएंगे सवाल पे, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे, फटाक सवाल पे चले जाएंगे, तो सवाल के लिए बस थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा। और मान लो सभी लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं, you can just find out how to, यहां से हम ये भी सीखेंगे how to draw the conclusion, how to draw the conclusion of the given sentences. बहुत जबरदस्त बात बताने वाला हूं यहां से, बहुत ध्यान सुनना। बोल रहा है A is second right of B. अभी बहुत अच्छी बात, बहुत मस्त बात। जब भी बोलेगा A is second right of B, इसका मतलब हुआ कि ए, जो मासूम बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, ठीक है, ए जो है वो बी के दाएं दूसरा है, ये बोलना चाह रहा है। क्या बोलना चाह रहा है? ए जो है वो बी के दाएं दूसरा है, A is second right of B, ऐसा बोल दिया उसने। अब मान लो बोला गया कल को A is third right of B, A is fourth right of B, A is fifth right of B. मैं चाहता हूं कि इसको जो मासूम बच्चे, जो आम बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, वो ऐसे काउंट करते हैं, A is second right of B मतलब ए जो है बी के दाएं दूसरा है, या फिर A is fourth right of B मतलब ए बी के दाएं चौथा। मैं कहता हूं आप उनमें से मत बनो, आप कुछ स्मार्ट काम करो। आप क्या करोगे, आपसे बोला जाएगा A is fourth right of B मतलब आप बोलोगे बी के दाहिनी ओर, बी के दाहिनी ओर ए तक में तीन लोग गैप में रहेंगे। फोर्थ बोला गया बीच में तीन लोग, सेकंड बोला गया बीच में एक लोग, थर्ड बोला गया बीच में दो लोग, फोर्थ बोला गया बीच में तीन लोग, फिफ्थ बोला गया बीच में चार लोग। जितने, जितना भी बोला जाएगा उससे एक कम बीच में बैठा देंगे। और ये तरीका ना बड़ा स्मार्ट बनाएगा आपको, बहुत क्विक बना देगा, हमेशा ध्यान रखना। जैसे कि फिलहाल हम पढ़ते हैं A second right of B, A dependent किस पे है भाई, ए डिपेंडेंट है बी पे, दैट मींस हम यहाँ पे बी पे स्टार्ट कर देंगे, बी से स्टार्ट कर देंगे, बी को हमने यहाँ प्लॉट कर दिया। Always remember you can start from anywhere in a circle, but I'll recommend कि you should start from a bottom point. यहां से स्टार्ट कीजिएगा आप, एक एक चीज आपके दिमाग में सेट रहेगा कि मैं यहीं से स्टार्ट करता हूं, तो वो आपको क्विक रिएक्शन करवाने में बहुत हेल्प करेगा। That means A is second right of B, that means will place try to place B here. हम बी को कहीं भी प्लेस कर सकते हैं, बी को यहां चाहे यहां चाहे कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बट I will recommend कि आपको क्या करना चाहिए, यहां से स्टार्ट करना चाहिए। आपको एक प्रॉपर डायरेक्शन हमेशा देगा, एक कॉन्फिडेंस देगा। और seating arrangement और पजल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो कॉन्फिडेंस होता है। आपको कॉन्फिडेंस अगर बढ़िया है तो आप आराम से सवाल कर लेके निकल जाओगे। A is second right of B, that means B will be placed here. Now A is second right, that means कि ए जो होगा बी के दाहिने दूसरे स्थान पे, तो हम एक दो ऐसे काउंट करके नहीं जाएंगे, हम एक छोड़ के यहां लिखेंगे। Now this is the smart strategy, ठीक है, ये बहुत बहुत स्मार्ट स्ट्रेटेजी होता है। नाउ अब हम देखेंगे आगे क्या लिखा, which is third left of C, that means they are now talking about this, this element B. B के बारे में बात हो रही है, B which is, that means which के लिए किससे कनेक्ट करेगा आपको, कनेक्ट करेगा इस बी से, that means B which is, यहां से पढ़ेंगे हम, यहां से वापस ऐसे, B is third, B which is third left of C, that means B is, B is connected with C. Now B किससे, किससे रिलेटेड है भाई, B is third left of C बोल रहा है, दैट मींस कि इसको अब देखो दो तरीके से कंक्लूड कर सकते हैं अपन, ठीक है, ठीक है। B which is third left of C, that means कि बी is, बी जो है वो सी से बाएं, सी के बाएं तीसरा है, लेकिन बी डिपेंडेंट किस पे हो जाएगा, सी पे डिपेंडेंट हो जाएगा। लेकिन we can, we can convert this sentence, B which is third left of C, that means C which is third, third right of B, जो बी होगा उसके थर्ड राइट में क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। बात समझ में आ गई मैं क्या किया अभी, बहुत ध्यान से मैं बहुत आराम से एक स्मार्ट वर्क किया मैं यहाँ पे। बोला गया B which is third left of C, B जो है ना वो थर्ड लेफ्ट है किसके, सी से। अब एक और तरीका से कर सकते हैं, मैं वही बोलता हूँ, एक सेंटेंस को बहुत सारे तरीके से हम कंक्लूड कर सकते हैं। देखो इस सेंटेंस को, सिर्फ इस वाले सेंटेंस को B which is third left of C को हम तीन तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं इस प्लॉट पे, इस छोटे से सवाल पे। कैसे कैसे भाई, तो बी जो है ना वो सी के बाएं तीसरा है, तो एक तो होता है बैल बुद्धि वाले बच्चे, वो क्या करेंगे, सी को जगह जगह रख के चेक करेंगे, सी यहां रखते हैं क्या होता है, थर्ड राइट आता है, ठीक है, सी यहां रखते हैं वहां रखते हैं, चेक करेंगे वो, तो मान लो अपने सी को यहां रख के चेक किया, मिल गया आपको। या फिर आप कह सकते हैं बी, अब थोड़ा सा स्मार्ट बच्चा, बी विच जो थो, थोड़ा सा स्मार्ट बच्चा है, B which is third left of C, मतलब C will be third right of B, just because क्यों हमने क्या करेंगे यहाँ पे बोला गया बी जो है वो सी के बाएं तीसरा है, मतलब सी जो होगा वो बी के दाएं तीसरा होगा। हमने क्यों कन्वर्ट किया? बिकॉज हमारे पास ऑलरेडी प्लॉट पे कौन है, बी बैठा हुआ है, तो बी के हिसाब से सी को कर देंगे। जब सी है ही नहीं हमारे पास तो सी, सी पे, सी पे डिपेंडेंट हम बी को क्यों ड्रॉ करेंगे? डायरेक्टली हम सी, बी को, बी पे डिपेंडेंट हमने सी को कर दिया, ड्रॉ कर लिया। आगे बढ़ते हैं, एक और पॉइंट। अभी तो ये बहुत अच्छा, अभी अब जो ये प्रो लेवल के बच्चे होंगे, अब जो प्रो लेवल के बच्चे होंगे वो क्या करेंगे, बोलेंगे भाई साहब मुझे मालूम है कि B which is third left of C का मतलब है बी और सी के बीच में दो लोग होंगे। बहुत ये प्रो लेवल के बच्चे हैं, ये बोलेंगे भाई मैं अलग लेवल पे खेलने वाला आदमी हूँ, मैं ये सब नहीं करता, मैं काउंट वाउंट नहीं करता, मैं, मैं अलग लेवल पे खेलता हूँ। B which is third left of C, वो ऐसे बोलेंगे भाई साहब बी और सी के बीच में दो लोग होंगे, बी यहां पे पहले से मालूम है, अब दो लोग हम यहां छोड़े या दो लोग यहां छोड़े, सी तो यहीं आएगा ना, बात खत्म है। उनको डायरेक्शन से ही मतलब नहीं है, वो अलग लेवल पे खेल रहे हैं। So a single sentence can be concluded, can be drawn, we can draw the conclusion out of this sen-, single sentence in three different possible ways, you know. एक बैल बुद्धि वाला तरीका, एक ठीक है अच्छा तरीका था लेकिन उससे भी अच्छा हो सकता था, मतलब प्रो लेवल पे, प्रो लेवल पे अपन यहाँ पे किए जो बी और सी में लास्ट में मैंने बताया वो तरीका बेस्ट होगा। ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। So B which is third left of C, that means की बी जो है वो सी के बाएं तीसरे स्थान पे हो गया। इसीलिए आज के थंबनेल में लिखवाया गया है, आओ अब अलग लेवल पे खेलते हैं। बात समझ में आ रही है, हम लोग अलग लेवल पे खेलेंगे, मतलब जो कंक्लूजन्स को ड्रॉ करने का तरीका है उसको कंक्लूड करने के बाद जो लिखने का तरीका है बच्चों का, वो हम लोग छोड़ के आगे निकलेंगे, थोड़ा सा हम डिफरेंट काम करेंगे। अब देखो मैंने यहाँ पे ए, सी और बी का पोजीशन देख लो आप, अब फिर मैं चलता हूँ यहाँ पे। अब हम इसको ड्रॉ करना चाहते हैं, A second right of B, पहला सेंटेंस बिल्कुल सेम है भाई, तो अपन यहाँ करेंगे क्या, A second right of B, B को यहाँ प्लेस करेंगे, उसके आधार पर अपन ए को यहाँ प्लेस कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक कोई तकलीफ नहीं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नाउ अब यहाँ पे एंड का क्या खेल होगा, and is third left of now this and जो होगा ना, ये एंड किससे कनेक्ट करेगा, ए से करेगा, पहला एलिमेंट से करेगा, फर्स्ट एलिमेंट से करेगा। हम इस ए को उठाएंगे और एंड के बाद में लाके पटक देंगे। A is third left of C, A is third left of C, ठीक है, A is third left of C. Now this A is dependent upon this C, A will be third left of C का मतलब है now this A is dependent upon this C, that makes sense कि ए और सी के बीच कितने लोग रहेंगे भाई, दो लोग रहेंगे, सिंपल सी बात है। Now that means C will be coming here. अब काउंट कर लो कि क्या ए जो है वो सी के बाएं में तीसरा है क्या, सी यहां पे सी के बाएं में तीसरा है क्या, लेफ्ट किधर होगा, इधर होगा सी का, इधर क्या है राइट है, दैट मींस कि अब लेफ्ट में थर्ड काउंट करो, तो भाई थर्ड मतलब दो जगह छोड़ेंगे, एक दो काउंट करके यहां पहुंच गए, बात खत्म हो गया। ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, सो अब यहाँ पे खुद ही देखो, सिर्फ पूरे सेंटेंस में सब कुछ एकदम सेम था, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक शब्द चेंज हुआ एंड, और यहाँ पे विच, और से पूरे अरेंजमेंट जो है चेंज हो चुका है। सी ए बी यहाँ पे है, यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे अलग, मतलब सी और ए का जो अरेंजमेंट है वो बिल्कुल अलग अलग हो चुका है। ठीक है, चलिए पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आने जा रहा है, सो बी रेडी। एंड मैं चाहता हूं कि पहला सवाल बिल्कुल मासूम सवाल है, मैं ये देखना चाहता हूं कि आपकी तरफ से कितना क्विक रिएक्शन आता है सवाल को लेकर, कितना क्विक, मतलब एकदम जल्दी से झट से आंसर मिल रहा है क्या, और सही सही आंसर। आपको जो आंसर करना है वो यहां से कीजिएगा हमेशा क्लॉकवाइज, इस टॉप प्लेस से आप क्या कीजिएगा, यहां से क्लॉकवाइज अपने हिसाब से लिख के आंसर दे दीजिएगा मुझे। ठीक है, क्लियर है बात? बात समझेंगे? जब मैं सवाल दूंगा तो कहां से आंसर करना है, टॉप प्लेस से आपको आंसर कैसे कीजिएगा, यहाँ फोटो तो खींच के भेज नहीं सकते आप मुझे, ठीक है, ठीक है। आ, मतलब कि आप अगर टॉप से चाहो तो टॉप से आंसर करना, यहां से टॉप से आप आंसर करना यहां तक बिल्कुल ऐसे क्लॉकवाइज में, तो मुझे समझ आएगा, मैं चेक कर लूंगा, ठीक है। क्लियर बात? चलो पहला सवाल, मतलब बउआ सवाल है, उड़ाओ। मैं सवाल हिंदी में भी लिखा हुआ हूं, टेंशन मत लो। सवाल अभी हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। पहले सवाल में सुनीता सेन जी मैं आपको बताऊंगा, पहले सवाल को सॉल्व जो करूंगा प्रॉपर तो मैं बताऊंगा कैसे स्टार्ट करना है, क्या करना है, ठीक है। यूपीपी 2022, अच्छा। गौरव सिंह कह रहे हैं सर चार पांच एलिमेंट में कैसे करेंगे, मतलब ये सवाल क्या था आपका, समझ में नहीं आया। सवाल को थोड़ा एलेबोरेट कीजिए, पूछिए क्या पूछना चाह रहे हैं आप। सर आठ एम वाली क्लास अब नहीं होगी। आठ एम वाली क्लास यार एक्चुअली में कुछ इशू आ गया, मतलब स्लॉट्स मेरे पास थोड़ा बिजी हो गया हूँ मैं, तो मतलब स्लॉट जो एंगेज्ड हैं उस वक्त, तो अब देखो क्या उसका कुछ ना कुछ टाइम शिफ्ट करना पड़ेगा, ठीक है, तो इसलिए नहीं हो पा रहा है वो एट एम वाला क्लास। हाँ उस टाइम में थोड़ा मैं बिजी हो गया हूँ एक दूसरे जगह पे, सो आई ट्राई। डन हो चुका है, चलिए देखते हैं। अभी मैं सवाल समझा रहा हूँ, एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट को आप फिर से प्ले करके जरूर सुनिएगा, जो बेसिक कॉन्सेप्ट समझाया हूँ बहुत ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> अब सवाल पे आते हैं। कितने लोग भाई? आठ लोग हैं, तो ऑफकोर्स एक सर्कल ड्रॉ करेंगे अपन, आठ प्लेस यहाँ प्लेस कर देंगे ऐसे आठ, और आठ लोग हैं, इवन नंबर ऑफ पर्सन है, तो सबको आमने सामने बिठा देंगे। और बेसिक बात, बिल्कुल जो बच्चे बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल फ्रेशर हैं, उनको लगता है कि सवाल को मैं कैसे निभाऊं, कैसे शुरू करूं, शुरुआत कैसे करूं, ये कैसे करूं, तो आपको मैं बहुत अच्छा दवा बता रहा हूं। जो लोग जो लोग बिल्कुल फ्रेशर हैं उनके लिए बहुत अचूक दवा ये है कि सबसे पहले पूरे डिसिप्लिन हो जाइए। सबसे पहले डिसिप्लिन होने का मतलब ये है कि शुरुआत में जब आप सवाल प्रैक्टिस करेंगे तो आप बिल्कुल निहायती एकदम एकदम बेसिक बच्चे बच्चे की तरह आप क्या करेंगे, एरो ड्रॉ करेंगे। जो बोला कि भाई सभी लोग सेंटर की ओर देख रहे हैं, खासतौर पर इस सवाल में जब सभी लोग सेंटर की ओर देख रहे होंगे, जब मिक्स रहेगा तो आप कर ही नहीं पाओगे। लेकिन जब अगर सब बताया गया कि eight friends M N O P Q R S T are sitting in a circle facing centre, जब सब लोग सेंटर देख रहे हैं तो आप बहुत ईमानदारी के साथ सभी लोग को सेंटर दिखाइए, ताकि आपको लेफ्ट राइट के जजमेंट में आप गलती ना करें। और वहां पे गलती नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा कि भाई आपसे आप वहां गलती नहीं करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। P is third to the right of M, P is, अब पहला क्लू यहां मिल रहा है, P is third to the right of M, आपने इसको पढ़ा, ठीक है, बहुत बढ़िया क्लू है। P is third to the right of M, and का भी इस्तेमाल मिल गया हमें यहीं पे, हम उसको भी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन पहले नहीं करेंगे, हम एक साथ नहीं पढ़ेंगे, हम लोग स्मार्ट लोग हैं, हम लोग अपने दिमाग को ज्यादा लोड नहीं देते, अपना स्मार्टली चल काम करते हैं। P is third to the right of M, हमने कहा in a circle we can start from anywhere, हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हम क्या करेंगे, हम यहाँ से भी स्टार्ट करेंगे तो भी वही बात होगी, यहाँ से करेंगे तो भी वही बात होगी, यहाँ से कर लें, यहाँ से कर लें, कहीं से भी कर लें, लेकिन मैं स्टार्ट करूँगा यहाँ से। अपन कहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, अपन स्टार्ट करेंगे इस जगह से। क्यों भाई? बिकॉज बहुत आसानी से ना यहाँ से एक, एक जगह फिक्स, दिमाग को ना एक जगह फिक्स हो जाएगा कि मैं यहीं से स्टार्ट करता हूँ, होता है, तो वो आपके लिए फैमिली, फैमिलियर हो जाएँगे आप उस जगह से, तो आपके लिए जजमेंट, स्टार्टिंग जजमेंट डायरेक्शन का लेना बहुत ईजी हो जाएगा। तो आप सवाल में आपका ब-, वर्चस्व ज्यादा रहेगा, तो आप आराम से कॉन्फिडेंटली आंसर कर सकते हैं। ये बहुत बेसिक बात है, इसे बात है ना कोई बताएगा नहीं आपको, लेकिन आपको करना पड़ेगा ये बात। P is third to the right of M, that means कि एम पे डिपेंडेंट है कौन, पी। हमने फटाक से एम को चिपका दिया वहां पे, कहां पे, बॉटम प्लेस पे, ठीक है। Now P is third right, हम लोग बाकी लोग क्या करेंगे, एक दो तीन ऐसे करेंगे, हम क्या करेंगे, नजरों से देखेंगे भाई राइट इधर होगा, और थर्ड बोला गया दो जगह छोड़ा, पी को लाके यहाँ चिपका दिया, ऐसे स्टार्ट कर दिया सवाल। Now we have two elements on the plot and the whole verbal reasoning says that आप किसी भी क्लू से स्टार्ट करो भाई साहब, आप कहीं से भी स्टार्ट कर लो, जो भी आपका पहला क्लू होगा उस पहले क्लू के बाद जो भी एलिमेंट्स प्लॉट पे मौजूद होंगे उनसे जुड़ा हुआ ही आपका अगला क्लू होना चाहिए, अन्यथा नहीं होना चाहिए। बहुत सिंपल बात है, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास पी है और एम है। अभी फिलहाल इस सेंटेंस में आगे कंटिन्यूएशन है, उसको हम पढ़ेंगे क्या लिखा हुआ है। And second to the left of S, and किसके लिए काम करता है भाई, हमें मालूम है फर्स्ट एलिमेंट के लिए काम करेगा। दैट मीन्स कि पी को उठाएँगे और तुरंत हम मिला के एंड के बाद पटक देंगे। P is second to the left of S, और ये जो पी है ना वो सेकंड लेफ्ट है, किससे भाई, एस से। अब सेकंड लेफ्ट का मतलब है पी और एस के बीच में कितने लोग, एक लोग। मतलब अगर पी यहाँ पे है तो एक जगह छोड़ के या तो एस यहाँ पे आएगा या तो यहाँ आएगा, एस यहाँ आएगा, तो भाई पी जो उसके होगा राइट में हो जाएगा। इसका मतलब साफ है कि हम एस को यहाँ लाके रखेंगे ताकि पी जो होगा उसका सेकंड लेफ्ट में हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इतनी मतलब मासूमियत से अपन आंसर कर रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। मतलब फर्स्ट सेंटेंस हमारा कंप्लीट हो चुका है। आगे T is third left of S, अगला क्लू जो हमारा है वो एस पे डिपेंडेंट हो गया, मौजूदा एलिमेंट पे रिलेटेड है, उसको उठा के यूज कर लेंगे। T is third left of S, that means S और टी में कितना गैप होना चाहिए, दो होना चाहिए। थर्ड बोला मतलब टी और एस में दो गैप होना चाहिए। एस यहाँ पे है, दो छोड़ा, यहाँ पे क्या हो गया, एम है, दैट इधर तो नहीं हो सकता, दो छोड़ के यहाँ पे आ जाएँगे हम लोग टी लेके। एक बात बहुत बच्चों के मन में आ रहा होगा कि सर आप यहाँ पे डायरेक्शन को क्यों नहीं यूज कर रहे हो। मैं पता क्यों नहीं यूज कर रहा हूँ, फिलहाल मैं आपको प्रिपेयर कर रहा हूं उस वक्त के लिए जब हमारे पास सवाल आएगा some people are facing inside and some people are facing outside. उस सिचुएशन में बच्चों को बिल्कुल नहीं मालूम होता है कि हम डायरेक्शन क्या लें। सो, अगर हमारे पास डायरेक्शन दिया हुआ भी है तो मैं आपको एक बात समझ रहा हूं मैं क्या कर रहा हूं। मैंने यहाँ पे दिया हुआ था T is third left of S, S बना हुआ भी था। मैंने क्या किया, मैंने कहा कि नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगा, मैं आपके दिमाग में ये, ये डालना चाह रहा हूं कि भाई साहब जब बोलेगा ना T is third left of S, तो आपके टी और एस के बीच में दो लोग रहेंगे। अब यहाँ पे एस हमारे पास था, दो लोग छोड़े तो हमारे पास एम यहाँ पे ऑलरेडी है, इसका मतलब साफ हो गया कि उधर ही जाना पड़ेगा। हम देखेंगे दो जगह छोड़कर टी को यहाँ ले आए। अब देखो यहाँ पे लेफ्ट ही आएगा of course, T is third left of S, S का लेफ्ट किधर है भाई, इधर है, वन टू थ्री, देखो आ गया, कंफर्म है। तो मैं एक अदर वे अराउंड आपको कहीं ना कहीं आपको मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ इन चीजों को, ताकि आप वो जो नॉर्मल तरीका है उससे अलग बैठ के भी आप तैयार रहें।
ये हो चुका है, ठीक है, यहाँ तो हो चुका है। Now we have very very clear clue. Next one, Q is not the immediate neighbour of S. अब एक और बहुत महत्वपूर्ण बात, बच्चे क्या करते हैं, पॉजिटिव क्लू को बहुत सम्मान करते हैं लेकिन नेगेटिव क्लू का सम्मान नहीं करते। अब इस मेरे, मेरे साथ अगर पढ़ाई कर रहे हो आप तो मेरा बस यही कहना होगा कि नेगेटिव क्लू का सम्मान पॉजिटिव क्लू से ज्यादा कीजिए। नेगेटिव क्लू का सम्मान, चाहे वो पजल्स हो या फिर seating arrangement हो, नेगेटिव क्लू का इंपॉर्टेंस पॉजिटिव क्लू से ज्यादा है, ठीक है। Q is not the immediate neighbour of S, that means कि हम Q के बारे में समझ जाएँ, Q जो है यहाँ पे नहीं है और Q यहाँ पे नहीं है। इसको लिख के हम काटेंगे, अपने आँखों को दिखाएँगे कि ऐसा है, Q यहाँ पे यहाँ पे नहीं होगा। Now we are very much sure that Q can be here और here. Now will move forward and will try to अब हम क्या करेंगे ना, इससे क्या फायदा होगा, नेगेटिव क्लू को प्रॉपर्ली प्रेजेंट करने से फायदा क्या होता है कि हम गलती से भी Q को लाके ना वहाँ नहीं सोच पाएँगे। बात समझ में आ रही है, हम कहीं और सोचेंगे। Now N is not the neighbour of M, और N जो है ना वो यहाँ पे नहीं होगा। N cannot be the neighbour of M, that means कि N cannot be here. Now O is second to the right of N. अब O जो है ना वो सेकंड राइट है N का। अब देखो यहाँ पे अगर हम N को यहाँ रखते हैं तो क्या सेकंड राइट इधर हम O रख सकते हैं? नहीं, हम N को यहाँ रखेंगे अगर मान लेते हैं, बोला कि भाई O is second right of N, ठीक है। या फिर हम एक और Q के बारे में एक और क्लू मिल गया हमें यहाँ पे कि भाई Q जो है ना, Q is not the immediate neighbour of, also not neighbour of T, that means कि Q can not be here as well, Q can be cancelled out, that means now we can put Q here, we have, we have, we have only one place to put this Q, हमने Q यहाँ प्लेस कर दिया। Now we have, now we have, uh, one place to write, uh, put this N. N कहाँ रख सकते हैं भाई अपन, N यहाँ तो यहाँ, यहाँ तो यहाँ रखेंगे। एक बार ध्यान, ध्यान से पढ़ते हैं N वाला clue. O is second right of N, अगर हम N यहाँ प्लेस करते हैं तो सेकंड राइट में O रखने का प्लेस है क्या? नहीं। दैट मीन्स ये जो दो पॉसिबल प्लेस था इनका, उसमें से ये जगह तो कैंसिल आउट हो गया। दैट मीन्स कि now we are bound to keep this N here and N वहाँ पे तो O यहाँ पे आएगा। दैट मीन्स बचा हुआ एलिमेंट जो है P Q R S T, R को अपन यहाँ प्लेस कर देंगे, आंसर बन जाएगा। सो दिस इज हाउ, मतलब बात समझ रहे हैं, मेरे, मेरे, मैं सिर्फ इस सवाल का सॉल्यूशन नहीं देना चाह रहा था आपको, मैं इस सवाल का सिर्फ जिसका सॉल्यूशन नहीं दे रहा हूं आपको, मैं चाहता हूं कि आप कॉन्फिडेंट रहें ऐसे ही, चाहे वो बिल्कुल बेसिक स्तर से शुरू करने वाला बच्चा हो, बिल्कुल एबीसीडी शुरू, शुरू कर रहा हो seating arrangement को, वो भी कंफर्टेबल हो, और जो बच्चे थोड़ा बहुत सीख रखे हैं उनको भी कुछ नया चीज सुनने में मिले, और जो बच्चा प्रो है उसको भी लगे कि हाँ यार इस तरीके से तुमने सोचा नहीं था आज तक, ठीक है। तो तीनों को ही एक साथ फायदा हो, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है? जल्दी बताओ, बात समझ में आ रही है? जल्दी ठोको हाँ, अगर समझ में आ रही है तो जल्दी ठोको हाँ। और हाँ, एक पाप क्यों कर रहे हो आप लोग? जैसे मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि concurrent viewers are 622 but likes is only three, sorry, four three zero, चार सौ तीस। ऐसा गलत है यार, मतलब ये पाप मत करो यार, अपने एंड से अपना कर्तव्य क्लियर रखो कि भाई साहब, ठीक है, ठीक है, कंफर्म है, सब कुछ क्लियर है। So do your work properly, I will do mine.
ठीक है, क्लियर है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल लेते हैं। इसमें बड़ा अच्छा है, मिक्स, मिक्स है यहाँ पे, हर, हर सवाल में कुछ ना कुछ तो इंक्रीज करेंगे अपन लेवल। तो अभी आज बेसिक सवाल करेंगे अपन, हम आराम से बढ़ते जाएंगे, हर हड़बड़ी नहीं होगा, मतलब ध्यान रखिएगा, हड़बड़ी में काम नहीं करेंगे अपन, ठीक है ना। तो पहले तुम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं इस चीज को फटाफट। अभी स्टार्ट किया सवाल को सॉल्व करना। A B C D E are five boys and F G H are three girls are sitting together in a circle facing centre. ठीक है, बोल रहा है भाई पांच लड़के हैं, ठीक है। एक बच्चे ने कहा है सर मैंने आपके बाकी सारे वीडियोस देखे हैं, आपको कम से कम हजार लाइक्स के लिए बोलना चाहिए। You should ask for one thousand likes और नॉट फाइव हंड्रेड। नहीं मैं पूछता नहीं हूँ भाई, आप नहीं समझे, मुझे आप गलत डायरेक्शन में समझे। मैं वो वाला टीचर नहीं हूँ कि लाइक करो लाइक करो बोलता रहूंगा दस बार, नहीं, मेरे को भीड़ नहीं चाहिए भाई ज्यादा, मेरे को क्वालिटी स्टूडेंट चाहिए यहाँ पे। आप खुद ही समझ लो कि आपको अपने टीचर के लिए क्या करना चाहिए, मतलब ये आपका कर्तव्य होना चाहिए। मतलब मेरे को बोलना ज्यादा अच्छा नहीं लगता यार, मेरे को लगता है कि आप खुद समझो कि यार ऑफकोर्स सबको अच्छा लगता है कि यहाँ पे ज्यादा व्यूअर्स हों, यहाँ ज्यादा लाइक्स हो। मुझे बोलना पसंद नहीं है इसलिए नहीं बोलता मैं, ठीक है। सो प्लीज़, uh, ये बात सही में है यार कि मुझे यहाँ पे लगता है कि आपको और भी इस सेशन को शेयर करना चाहिए। जिस हिसाब से मैं मेहनत करता हूँ उस हिसाब से ऑफकोर्स थोड़े से आपके व्यूअर्स यहाँ ज़्यादा होने चाहिए, आपके दोस्त यहाँ ज़्यादा होने चाहिए, आपके साथी ज़्यादा होने चाहिए, लाइक्स भी ज़्यादा होने चाहिए ऑफकोर्स, ठीक है। ओके चलिए सवाल पे आते हैं। Now the question is saying that five person are there, right, five sorry five boys are there and three girls are there. ये पांच लड़के हैं और तीन लड़कियां हैं, ये दोनों कहाँ, ये दोनों ग्रुप जो है वो कहाँ बैठे हुए, एक ही सर्कल में बैठे हुए हैं और सभी लोग सेंटर देख रहे हैं, फिलहाल सेंटर देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Now A is the only boy seated between two girls. Now clue start हो गया, ए ही वो सिर्फ लड़का है। मैं हिंदी में बात तो कर रहा हूं यार सुरेंद्र, मैं सवाल को पढ़ जरूर रहा हूं इंग्लिश में कि A is the only boy seated between two girls, लेकिन मैं उसका हिंदी अनुवाद तो कर ही रहा हूं। सो uh, बहुत आराम से कीजिए यहाँ पे। One two three four five six seven eight, ठीक है, आठ लोग हैं, हमने आठ प्लेस ड्रॉ कर लिया है। आगे बढ़ते हैं और ध्यान रखना है कुछ यहाँ पे बॉयज हैं कुछ गर्ल्स हैं, तो हम इंडिकेट भी करते चलें, जब बॉयज और गर्ल्स मिलते हैं हमें तो उससे हम इंडिकेट भी करते हैं कि ये बॉय है ये गर्ल है, ठीक है। पहला क्लू बहुत ईमानदार है यार, बहुत बढ़िया क्लू है, बहुत उसमें से कुछ लोग झिलस भी फील कर सकते हैं आप में से। A is the only boy seated between two girls, सिर्फ ए ही वो लड़का है जो दो लड़कियों के बीच बैठता है, मतलब समझ रहे हैं, खुशनसीबी देखिए इस लड़के का, मतलब बदनसीबी भी हो सकता है। Anyways, A is the only boy seated between two girls, that means कि we can, अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर इस क्लू से स्टार्ट नहीं कर सकते अपन, ठीक है। So of course we can start from this clue as well, we can put this A here, और ए जो है एक मेल पर्सन है तो हमने उसको बॉक्स को जाहिर कर दिया। A is the only boy seated between two girls, that means कि will will plot the circle for the girls, है ना, उसको हम नेगेटिव भी कर सकते हैं, तो नेगेटिव भी माइनस से भी दिखा सकते हैं या फिर सर्कल भी ड्रॉ कर सकते हैं। हम मेल के लिए प्लस भी इंडिकेट कर सकते हैं या फिर बॉक्स भी ड्रॉ कर सकते हैं। हमने बुलेट लेसन में ऑलरेडी देख चुके हैं ये सब चीजें, है ना। So A is the only boy seated between two girls, that means after using this particular clue हमारे पास सिर्फ एक ही एलिमेंट है जो प्लॉट पे नजर आ रहा है और वो सिर्फ ए है। डरना बिल्कुल नहीं है, हम लोग खतरनाक लोग हैं, ठीक है, कि ए से जुड़ा हुआ जो क्लू होगा ना, ए से जुड़ा हुआ जो भी क्लू होगा उसको हम अपना भगवान मानेंगे फिलहाल, उससे हम काम चलाएंगे, उसका हम इस्तेमाल करेंगे। मतलब क्रिटिकल कंडीशन अभी कैसे बच के निकलना है वो समझा रहा हूं मैं आपको। अब यहाँ पे हमारे पास ए ही है, अकेला एलिमेंट आया है, पहला क्लू इस्तेमाल भी किया हम लोगों ने और सिर्फ एक एलिमेंट आया, that means अगला क्लू बात कर रहा है बी और ई के बारे में, इसको घास मत डालो, आगे बढ़ो। F is second to the right of H, आगे बढ़ो। H who is an immediate neighbour of A, इसको संभाल के रखो। H who is an immediate neighbour of A, that means ये कंफर्म है कि एच या तो यहां होगा या तो यहां कहीं ना कहीं एच होगा, ठीक है, आगे बढ़ो। C is to the immediate left of B, आगे बढ़ो। One of the B's neighbor is a girl, आगे बढ़ो। A is third left of B. Now this is very important. Now, so we got the point which is talking about A again. So A is third left of B, that means A is dependent upon B. That makes sense ki B would be also dependent upon this A. Just we need to uh, reverse the direction, right? So if A is third left of B, अगर A third left है B के, मतलब B third right होगा A के। ये काम, ये जो हमने रिवर्स वाले डायरेक्शन को रिवर्स करने वाली बात हम तभी कर सकते हैं जब सभी लोग एक ही दिशा में देख रहे होंगे, मतलब या तो सभी लोग सेंटर देख रहे हो या सभी लोग बाहर की ओर देख रहे हो, तभी ये काम कर सकते हैं। ध्यान रखना, ये बात को मिस्टेकनली आप कहीं और मत इंक्लूड कर लेना। मतलब कि अगर सभी लोग, चाहे वो रो की बात भी कर रहा हूं मैं, अगर सभी लोग एक रो में नॉर्थ देख रहे हैं तो हम ये काम कर सकते हैं, लेफ्ट को राइट और राइट को लेफ्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, बस एलिमेंट का प्लेस चेंज कर दीजिएगा। अगर ए थर्ड लेफ्ट है बी के तो बी थर्ड राइट होगा ए के। ये काम नहीं तभी कर सकते हैं जब सभी लोग सेंटर देख रहे हैं, और इस सवाल में सभी लोग सेंटर देख रहे हैं, ठीक है। So B is third right, that means कि अगर देखा जाए B is third right of A, that means A अगर यहाँ पे थर्ड राइट मतलब दो जगह छोड़ के हम यहाँ पे बी को प्लेस कर सकते हैं। और बी कौन है भाई, एक लड़का है, प्लेस कर दिया हमने यहाँ पे फटाफट, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now we have two element on the plot, that means we can make use of this B as well. हम बी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बी से जुड़ा हुआ क्लू जो होगा उसको भी इस्तेमाल कर लेंगे। One of the B's neighbour is a girl, नहीं मालूम है, चलो भाई ठीक है। C is to the immediate left of B, और सी जो है ना वो बी के ठीक बाईं ओर है। ये हमारे पास बी है, सभी लोग सेंटर देख रहे हैं यार, तो अपन क्या करने वाले हैं, ये जो हमारा बी है उस बी के ठीक बाएं ओर में कौन है, सी है। सी कौन है, एक लड़का है। और उसमें कहा गया one of the B's neighbour is a girl, that means B की एक पड़ोसी लड़की होगी होगी, that means एक लड़की यहां आ जाएगी। That means now these two places are for boys, ये तो कंफर्म हो गया ना कि ये दोनों प्लेस बॉयज के होंगे, ये तीन प्लेस लड़कियों के हैं, कंफर्म। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक क्लू था, यहाँ पे B is second to the left of E, B जो है ना वो सेकंड लेफ्ट है ई के, मतलब ई के सेकंड, जो B second left of E, that means कि E second right of B, B के सेकंड राइट में ई होगा, that means E will be here. और ई अगर यहाँ पे आएगा तो ए बी सी डी हो गया, डी बच गया यहाँ पे, डी लड़का हो गया। That means now we need to confirm कि भाई अब यहाँ पे इन तीन लड़कियों की जगह कौन सी लड़कियां कहाँ आएंगी, एफ है लड़की, जी है लड़की और एच है लड़की, एच भी एक लड़की है, ठीक है, ये तीनों लड़कियां हैं, इन तीनों में से कौन कहां आएगा। तो भाई एच के बारे में कंफर्म है कि एच या तो यहां या तो यहां आना ही चाहिए, because H जो है वो नेबर है एक ही, ठीक है। Now F is second right of H, बहुत बहुत प्यारा क्लू, बहुत प्यारा क्लू, बहुत बढ़िया क्लू, हमारे लिए बहुत खतरनाक क्लू है ये वाली। That means कि हम एच को यहां प्लेस करेंगे तो क्या सेकंड राइट में हम जी को रख सकते हैं क्या, सॉरी एफ को रख सकते हैं क्या, नहीं रख सकते। That means कि now we are sure about this कि H must be the neighbour of A as well as this F must be second right of H, that means कि H will be here, F will be here and G will be here. बात खत्म, सवाल ओवर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। मतलब this is the way we can react in this question, we must react in this question, is this type of question to be very much you know familiar, very much clear in this thing, right. ठीक है, बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है, आगे बढ़ें, जल्दी से बोलो, बात समझ में आ रही है क्या? ओके, गॉट इट। चलिए Eklavya, last time I am warning you, मेरे को देखो यार, तुमने लाइफ में कुछ भी करो यार, दैट इज वेरी क्लियर, लेकिन राइट प्लेस पे करो, बस यही कहना है मेरा। It's your life, you can choose what you want to do. Eklavya, this is last warning, otherwise I will block you in my session. मैं खुद से ब्लॉक करूंगा, मैं किसी अपने टीम को नहीं बोलूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं बहुत बढ़िया वार्निंग दे रहा हूं आपको, समझ जाइए, समझ जाइए, ठीक है। मैं बहुत देर से देख रहा हूं लेकिन मैं नहीं बोलता हूं, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन मतलब अति मत करो यार, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। आशुतोष, आप SBI PO prelims भी ले सकते हैं, लेकिन आपको अगर खास जैसे SBI PO जो बैच आ रही है SBI PO prelims वाली, इसमें मैं पढ़ा रहा हूँ reasoning, लेकिन बाकी मैथ्स और आपको इंग्लिश के लिए अगर कुछ जिस फैकल्टी, कोई खास फैकल्टी से पढ़ना है तो उनके आप, आप ले सकते हो, ठीक है, उनका आप ले सकते हो <clears throat> इंडिविजुअल बैच। लेकिन अगर आपको बैच एक प्रॉपर एक बैच चाहिए जिसमें आप सब कुछ पढ़ा दिया जाए तो ऑफकोर्स वही मौजूद है आपके लिए, ठीक है। चलो let us talk about this next question. बहुत बेहतरीन सवाल है, मतलब लाजवाब सवाल सिखाने के लिए। देखो मेरा मकसद ये नहीं कि मैं भय, पहला क्लास में भयंकर भयंकर सवाल दिखा के अपने आप को तोप तोप दिखा दूं कि मैं बहुत बड़ा तोप तोप इंसान हूं, मैं बहुत बड़ा ये मास्टर हूं ना, sorry. The my class is like this, मैं क्लास को ऐसे लेके चलूंगा और अगला सवाल जो है ये आपके इनसाइड आउटसाइड वाले कॉन्सेप्ट को इतना स्ट्रॉन्ग कर देगा, इतना मजा आएगा ना।
ठीक है। So this is the third question and they are talking about VUT are seated in a circle facing center and ABC are also seated in a in the same circle but two of them are not facing the center. Now ये ट्विस्ट है आपका, but two of them are not facing the center, but two of them are not facing the center. बहुत ध्यान से, ठीक है, ठीक है, क्लियर बात। आइए मजाक करते हैं यहाँ पे, मजाक मजाक मुड़ाते हैं इस सवाल को, ठीक है। तो एक सर्कल है, इसमें छह ही लोग हैं इस बार। कितने लोग हैं? छह लोग हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। मसला क्या है इस सवाल में? एक सबसे अच्छा मसला यह है कि यार सवाल में ना आ, तीन लोग सेंटर की ओर देखते हैं, मतलब फिलहाल इन तीन लोगों के बारे में कंफर्म है कि ये तीन लोग सेंटर की ओर देखते हैं, लेकिन इन एबीसी में से वी आर नॉट श्योर कि कौन कहां बैठा है, ठीक है। V U T are seated in a circle facing centre, but ABC में से कोई दो आदमी ऐसा है जो बाहर की ओर देखता है, बड़ा एक मतलब दो आदमी पापी हो गया है, ठीक है। दो इंसान पापी निकल गया, उस दो इंसान के पापी निकलने से सवाल में ट्विस्ट आ गया है, ठीक है। सो द थिंग इज कि now will try to go for this, मतलब कि हम एबीसी को फिल्टर करते हैं। सबसे पहले कंडीशन क्या है यहाँ पे, वीयूटी, वीयूटी ऐसा ग्रुप है जो कि सभी लोग जिसमें तीनों तीनों सेंटर की ओर देख रहे हैं। बहुत ध्यान सुनिए बातों को, मैं यहाँ लिख देता हूँ। वीयूटी ऐसा ग्रुप है जिसमें तीनों लोग कहाँ देख रहे हैं, सेंटर की ओर देख रहे हैं। मतलब इसको ऐसे नहीं लिखता हूँ मैं, ऐसे लिखता हूँ थोड़ा सा और क्लियर। इसमें तीनों लोग कहाँ देख रहे हैं, सेंटर की ओर देख रहे हैं। एबीसी वाला ग्रुप जो है ना वो ऐसा है, इसमें से कोई दो बाहर देख रहा है, कौन दो बाहर देख रहा है नहीं मालूम, कोई एक अंदर देख रहा है, ठीक है। सो आई होप कि आप में से बहुत सारे बच्चे ने इसको आंसर कर लिया हो, लेकिन मैं आपको एक अप्रोच, मतलब ऑफकोर्स मैं डेवलप करना चाहता हूँ अप्रोच जो कि आपके लिए बहुत बहुत बेहतर हो। Champion batch is included in banking Mahapack, of course होना चाहिए यार, बट अभी शायद नहीं है, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि नहीं है, तो फिर एक बार कंफर्म कर लीजिएगा सपोर्ट को कॉल करके प्लीज। अब देखो यार मेरा काम तो पढ़ाना है, अब इस <laughs> उसमें इंक्लूडेड है नहीं है, होना चाहिए एज पर द रूल, मुझे मालूम है शायद होता है, अब इस कब कब होता है कब नहीं होता है ये तो अब कब डिसाइड करेंगे ऑर्गेनाइजेशन, और सपोर्ट से पूछ लीजिएगा एक बार प्लीज, ठीक है। एग्जैक्ट रूल क्या है, कैसे इंक्लूड होता है, वो वो सब बता देंगे, ठीक है। आइए देखते हैं। पहला क्लू हमारे पास कह रहा है कि V is second to the left of C, V जो है ना वो सेकंड लेफ्ट है किससे, सी से। अब हमारे पास ये एबीसी के ग्रुप में पड़ रहा है सी, दैट मींस कि हम हम लोग कंफर्म नहीं है सी के लेके, ठीक है। बात समझ में आ रही है? मतलब कि जो वी है वो डिपेंडेंट है सी पे, V is dependent upon the C and we don't have any clear idea of the C, that makes sense कि We can not start with this C, हम लोग कंफ्यूज नहीं हुए अपने आप को लेके, परेशान नहीं रहेंगे कि हम सी से स्टार्ट करेंगे ही करेंगे। जो नए बच्चे हैं उनके लिए खासतौर पे ये लाइन है भाई, जिद्दी मत बनना, पहले क्लू से स्टार्ट करना कोई प्राथमिकता नहीं है, संविधान में नहीं लिखा गया है, ठीक है। तो हम पहले क्लू को बे, एकदम बेपरवाह छोड़ के आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, अगला पढ़ेंगे। U is second right of A, that means now U is again dependent upon this A and A is again in the group out of that group जिसमें कि हमें पता नहीं है कौन कहां देख रहा है। इन तीनों में से कोई दो लोग, कोई दो लोग बाहर देख रहे हैं, हो सकता है कि ए ही बाहर देख रहा हो, so we are not confirm कि ए या ए ही अंदर देख रहा हो, वी आर नॉट कंफर्म, छोड़ देंगे इसको भी हम लोग बेपरवाह, हम सेकंड क्लू को भी छोड़ देंगे, आगे बढ़ेंगे। B is third left of T. Now B जो है वो किस पे डिपेंडेंट है, टी पे डिपेंडेंट है, और टी कहां देख रहा है, टी उस ग्रुप का बंदा है, इसमें सभी लोग कहां देख रहे हैं, सेंटर की ओर देख रहे हैं। दैट मींस कि now we can start playing with this clue. T को हमने यहां फिक्स कर दिया, टी को कहां फिक्स कर दिया हमने, टी को यहां फिक्स कर दिया, हमने टी को यहां प्लेस किया और टी हमारे पास इस जगह पे फिक्स हो गया। नाउ ठीक है, नाउ अब हमारे पास, हम देखो हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि हम हमेशा जब भी इनसाइड आउटसाइड के सवाल होंगे तो हमारे पास हम हमेशा उस क्लू से स्टार्ट करेंगे जो कहीं ना कहीं मिक्स होगा, जिसमें कि मतलब कि सॉरी उस क्लू से स्टार्ट करेंगे जहां पे हमारे पास क्लियर आइडिया हो कि ये कहां देख रहा है, ठीक है। So B is third left of T, that means T is here, that means now T is facing centre, we are 100% sure about this, so B will be third left, that means कि दो स्थान छोड़ के हम बी को यहां प्लेस कर देंगे, राइट। आगे बढ़ते हैं, C is second right of T, और ये जो टी से ही एक और क्लू मिल गया कि सी जो है ना सेकंड राइट, दाहिने छोर पे, दाहिने सॉरी दाहिने साइड में सेकंड प्लेस पे है, दैट मींस कि now we can put this C here. ना ही बी का डायरेक्शन ना ही सी का डायरेक्शन क्लियर है, बट हाँ डायरेक्शन जो क्लियर है वो सिर्फ टी का डायरेक्शन क्लियर है, बी और सी का प्लेस क्लियर हो गया है। आगे बढ़ते हैं, ना हमारे पास दो क्लू और आ चुका है बी और सी, मतलब हम बी और सी से जुड़ा हुआ क्लू का इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे कहता है कि A is next to V, एक क्लू बड़ा बढ़िया है। अब देखिए हम यहाँ पे चाहे तो हम सारे क्लू का इस्तेमाल किए बिना भी आंसर कर सकते हैं। अगला क्लू कहता है A is next to V, इसका हिंदी अनुवाद हुआ कि ए वी के ठीक बगल में है, ए और बी मतलब अगल बगल है, तू मेरे अगल बगल वाली कंडीशन में है, बात समझ रहे हैं। ए और वी क्या है, अगल बगल है, दैट मींस कि दोनों नेबर्स होंगे एक दूसरे के। अब हमारे पास ए और वी इधर तो सोच नहीं सकते, दैट मींस कि ए ऑब्लिक वी हम यहां रखेंगे, वी ऑब्लिक ए हम यहां लेके आएंगे, तभी तो हो सकता है ए और वी अगल बगल। बात समझ में आ रही है। और in this situation when we can think about this A and V, A oblique V here, V oblique A here, ultimately you will have to be, you will have to be sit at this particular place जो कि टी के ठीक दाईं ओर है, यू को यहां बैठना पड़ जाएगा, और यू कहां देखेगा, इनसाइड देखेगा, because we U T में से जो यू है वो कहां देखेगा, सेंटर की ओर, टी कहां देखेगा, सेंटर की ओर, यू भी वी कहां देखेगा, सेंटर की ओर। तो हमारे पास टी, टी के बगल में कौन है, यू बैठ जाएगा आके, दोनों कहां देख रहे हैं, सेंटर की ओर, कंफर्म है पहले से ही। Now we need to confirm about this V and A, A और वी को लेकर कंफर्म हो जाएंगे, बात खत्म हो जाएगी। अब देखो हमारे पास जब यू प्लॉट पे आ गया ना तो ये वाला क्लू पढ़ लो, U is second right of A, काम खत्म, सवाल खत्म हो जाएगा आपका, ठीक है, ठीक है। U is second right of A, that means कि now this U's place is fix, U तो यहीं बैठेगा, ये तो 100% कंफर्म है, और साथ ही साथ इस यू के बारे में हम ये कंफर्म है कि यू जो होगा ना सेकंड राइट होगा ए के, ये क्लू ने कहा है U is second right of A, और यू और यू इज अगर second right of A, that means U और ए के बीच में कितना गैप होना चाहिए, एक सेकंड राइट मतलब बीच में एक गैप, दैट मींस कि यू अगर यहां कंफर्म है तो जाहिर सी बात है ए यहाँ हो नहीं सकता, दैट मीन्स यहाँ पे कौन हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वी और यहाँ पे अल्टीमेटली हो जाएगा ए। और अगर U is second right of A that means A will have to face inside. अगर ए इनसाइड देख रहा है तो ए बी सी में से कोई एक ही इनसाइड अगर देख रहा है, इनसाइड देख रहा था, बाकी तो बाहर देख रहे थे, जाहिर सी बात है बी और सी कहाँ देखेंगे, बाहर देखेंगे, बी तो अंदर देख ही रहा है, सॉल्यूशन डन है। हमने इस क्लू का इस्तेमाल भी नहीं किया, देखो इस क्लू का हमने इस्तेमाल किए बिना आंसर कर दिया। बात समझ में आ रही है? सो, ये स्मार्ट स्ट्रेटेजी कहते हैं इसको, ठीक है। जो बच्चे इसे ऑफलाइन देख रहे हैं उनका भी कर्तव्य बनता है कि जो सवाल मैं आगे दूंगा अभी होमवर्क के तौर पे उसको आप सॉल्व करके आंसर जरूर करेंगे। आंसर करने का तरीका क्या है, आंसर कीजिएगा आप कमेंट बॉक्स में यहाँ से, मतलब जो भी सवाल का आंसर आएगा उसको आप यहाँ से आंसर कीजिएगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और अगर इनसाइड आउटसाइड वाला सवाल अगर आपको दिखेगा आगे तो उसका आंसर कैसे करेंगे आप बता देंगे कि सर इसका ये बंदा इनसाइड है और ये बंदा इनसाइड है, या फिर कोई आउटसाइड है वो बता दीजिएगा, बस ये तरीका कीजिएगा। जो बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं उनका भी कर्तव्य बनता है कि इसके आने वाले सवाल को आप क्या करें, ऑफकोर्स यहाँ पे आप उसको आंसर कर लीजिएगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। लेकिन बताऊंगा एक और चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट, स्क्रीनशॉट लीजिए पहले, उसके बाद बताता हूं मैं चैंपियंस बैच के बारे में, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे आपके लिए स्क्रीनशॉट लेने के लिए तैयार है। अगला सवाल भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो मैं अगले अगले सेशन में डिस्कस करूंगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी यहीं से सब डिस्कशन चलता रहेगा कंटिन्यूएशन में, ठीक है। आप एक बार सॉल्व कर लीजिएगा ताकि मैं सवाल को रखते ही सॉल्व करना शुरू कर दूं, मुझे इंतजार नहीं करना पड़े आपके सॉल्व करने का। पॉसिबल डायग्राम्स के बारे में चर्चा करूंगा मैं, कब हमें पॉसिबिलिटी के बारे में सोचना है, फिलहाल जब आवश्यकता नहीं है तो नहीं करेंगे, ठीक है। अगला सवाल एक और आपके स्क्रीन पे होगा, ये स्ट्रेट लाइन का सवाल है, इसको भी सॉल्व कर लीजिएगा प्लीज। और ये आशुतोष उसमें भी है वो क्लास, ठीक है, उसमें वो वाला क्लास मिल जाएगी शायद, अभी मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन आप आप या तो एसबीआई देखो कंफ्यूज मत करो अपने आप को, कोई भी एक बैच उठा के ले लो। ये बैच जो आपको दिख रही है चैंपियंस बैच, ये आपको बैच जो है स्टार्ट हो रही है एटीन्थ मई से, बहुत बढ़िया बैच है। इसमें मैं चाहूंगा कि मेरे पास जितने बच्चे आए, मतलब मैं चाहता हूं कि जो भी बच्चे उस बैच में हों उनका सिलेक्शन, अभी मैं चाहता हूं कि यार जबरदस्त सिलेक्शन हो उस बैच से। मेरा जो एजेंडा है वो ये है कि 35 आउट ऑफ 35 का तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन हाँ गिरती हालत में बहुत खराब हालत हो गया तब भी तीस आउट ऑफ तीस प्लस आउट ऑफ पैंतीस रहे, तो भी ध्यान रखिएगा। आपको नज़ारा समझ में आ गया होगा कैसे चलता है ये मेरी क्लास में, कैसे काम होता है, आपको कुछ ना कुछ डिफरेंट नजर आएगा आपको। तो मैं मतलब मतलब भर के इस बैच में होना चाहिए बच्चे, और मतलब बहुत मजा आए पढ़ने में, बहुत अलग से लेवल पे काम करेंगे अपन, ठीक है, बहुत अलग लेवल पे काम करेंगे, मतलब बहुत मजा आएगा इस बैच में कुल मिला के, ठीक है। So be ready to be in this batch and get ready to be in to get the class of this batch, और बहुत मजा आएगा। कंटेंट बहुत एक्चुअली क्या है, कंटेंट आपको बहुत आराम से मिलेगा, आपके डाउट्स, बहुत सारी बातें होती है जो पेड क्लासेस में हम लोग आराम से, जैसे यहाँ पे बहुत हड़बड़ी में होते हैं, बहुत लिमिटेड समय, समय खत्म हो चुका, मैं एक्सटेंड कर चुका हूँ क्लास को, ठीक है। सो मैं एक्सटेंड कर चुका हूँ क्लास को, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं है, मैं थोड़ा सा एक्सटेंड कर चुका हूँ ऑलरेडी। बारह बजे से कोई क्लास चल रही है आपकी करंट अफेयर्स की। सो Okay, so always go for this thing, मतलब एक बार ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, आप जाके एक से जो है सिक्स मंथ इसका वैलिडिटी होगा, फटाफट आज ही जाके ले लीजिए इस बैच को, देर मत कीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल देर मत कीजिएगा, फटाफट ज्वाइन कीजिएगा। बस कोड इस्तेमाल कर लीजिएगा, मेरा वाला कोड जो होता है, मेरा कोड जो होता है, क्या मेरा कोड होता है भाई, मेरा कोड है U one double eight, this is my code, इस्तेमाल कीजिए और आप एंटर कर जाइए। आप बैंक महापैक में हैं तो एक बार कंफर्म कर लीजिएगा बैंक महापैक के बारे में कि बैंक महापैक में इंक्लूडेड है या नहीं है, वो सपोर्ट, सपोर्ट टीम से मना पूछ लीजिएगा आप एक बार, ठीक है। बिल्कुल एकदम बिगनर्स आ सकते हैं भाई उस बैच में। चैंपियन बैच का मतलब ही है Zero to Hero पहुंचाएंगे अपन उसमें, ठीक है। इस Zero to Hero रेफरेंस के आधार पे हम उस बैच को लेके आए हैं। जो इस बार बच्चा एग्जामिनेशन लिख रहा है दो हज़ार बीस का कोई भी बैंक एग्जाम लिखेगा, उसके बैंक एग्जाम आने से पहले उस बैच को खत्म करना है। और उससे पहले नहीं, वेबिनार पे क्लास होने के चांसेस कम है, हम लोग नए सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं तो वो शायद नया सॉफ्टवेयर आपके इस बैच के साथ आ जाएगा, ठीक है। So thank you so much, आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आ, कल और ठीक इससे आगे बात कर रहे होंगे। U one double eight is my code, you can work, you can use this code to get the maximum discount out of this. Fees बहुत कम है, सो uh, बहुत कम फीस है यार, फाइव हंड्रेड के आसपास पड़ेगा आपको कुछ मिला के, यू अगर मेरा कोड इस्तेमाल करते हो तो, ठीक है। सो फटाफट इस्तेमाल कीजिए कोड और एंटर कीजिए इस बैच में। थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, study well. जो बच्चे नए हैं प्लीज़ वो बच्चे इसको सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल को। जो बच्चे पुराने हैं, जो रेगुलर हैं, उनको लाइक करना बनता है, वैसे लाइक सबको करना है चाहे वो नए हो पुराने। Thank you so much, bye bye, take care, study well. दोस्तों से शेयर करना मत भूलो यार, दोस्तों से शेयर भी कर दिया करो, है ना। Bye bye.